Rahu Ketu भी जब होते हैं तो कहीं ना कहीं तो परेशानी दे रहे होते हैं, क्यों ऐसा?
राहु एक भ्रम है, वो धुआं है, वो छाया है। राहु को इस तरह से समझिए कि आपको लग रहा है कि कोई चीज़ बहुत सही है, मैं बिल्कुल सही फैसले ले रहा हूँ, मैं बिल्कुल गलत नहीं कर रहा हूँ। एक्चुअल में जब आप देखोगे उसका रिजल्ट तो आपको रिजल्ट कुछ मिल ही नहीं रहा है। जब भी राहु का दशा, महादशा या अंतरदशा चलेगा, इस टाइम पीरियड में इंसान बहुत बड़ी बड़ी बातें सोचेगा कि दो चार बिजनेस तो खड़े कर ही लूँगा, तीन चार गाड़ियाँ भी आ जाएंगी, उधर मेरी शादी तो हो ही रही है उसके साथ जो मेरी क्रश रही है बचपन से, मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, यहाँ वहाँ वहाँ, करता कुछ नहीं है। सूर्य, अगर जिसकी कुंडली में सूर्य और राहु एक साथ बैठ जाएगा, सूर्य से मिलने वाले इफेक्ट्स को एक ग्रहण लग जाएगा, जैसे फेम नहीं मिलेगा, जितनी रिस्पेक्ट चाहते हो वो नहीं मिलेगा, फादर से अनबन करा देगा आपकी, ठीक है। सूर्य आपकी नौकरी भी है तो नौकरी में भी प्रॉब्लम दे देता है।
एक होती है लोगों के लाइफ में प्रॉब्लम शादी, दूसरी होती है जॉब।
हम्म।
अब गवर्नमेंट जॉब करनी चाहिए, प्राइवेट जॉब करनी चाहिए?
तो मांगलिक बेसिकली एंग्री वाले होते हैं, इनको गुस्सा आता है तेज आ जाता है, ठीक है, ठीक है, और उस टाइम में कुछ देख नहीं पाते, फिर हर्ट भी कर देते, जुबान भी कड़वी हो जाती है, सब कुछ हो जाता है। पूर्ण अगर वो आप आंशिक मांगलिक हो तो आप जल्दी से शांत हो जाओगे विद इन अ फाइव और टेन मिनट्स। पूर्ण मांगलिक हो तो हो सकता है पूरे दिन गुस्सा चले आपका, ठीक है।
फाइव टू टेन सेकेंड्स।
<laughs> ऐसे चलता है आपका।
<laughs> तो फिर मैं क्या मतलब मैं अपने हिसाब से पूछ रहा हूँ क्योंकि मुझे ये एक सवाल मेरे तरफ से आया, आंशिक कोई देख के बोल रहा है तो मैं अपने को क्या मांगू मानूँ कि मैं आंशिक हूँ कि मैं मैं लग्न देखूँ कि चंद्र देखूँ?
बेसिकली वैसे आमतौर पे दोनों कुंडलियों में अगर आप मांगलिक हैं बाई फॉल्ट तो आप पूर्ण मांगलिक हैं।
तो सर फिर अभी राहु और केतु बचे, हमने मंगलिक की पूरी अच्छे से बात कर ली, तो राहु केतु भी जब होते हैं तो कहीं ना कहीं तो परेशानी दे रहे होते हैं, क्यों ऐसा?
राहु केतु हमेशा परेशानी नहीं देते, बहुत अच्छी अच्छी पोजीशन में बैठे हैं, जैसे थर्ड हाउस राहु बहुत मेहनती बनाता है, ससुराल आपको इन्फ्लुएंशियल मिलता है, ससुराल में जाकर फ़ायदा होता है। थर्ड हाउस राहु को कलयुग का राजा बोलते हैं, सिक्स्थ हाउस राहु कलयुग का राजा बोलते हैं। सिक्स्थ हाउस राहु तो ऐसा है कि आपके जितने एनिमी बनेंगे उतना आप राइज करोगे, ठीक है। Sixth house Rahu is a very brainy person, वो दिमाग लगाता है जॉब में और यूजुअली जॉब में मूवमेंट्स भी करता रहता है। राहु मूवमेंट का भी प्लेनेट है। फोर्थ हाउस राहु आपको अपने घर से दूर ले जाता है, वहाँ पे आपका सक्सेस होती है। ट्वेल्थ हाउस राहु विदेश ले जाता है आपको। टेंथ हाउस राहु में कहते हैं कि राहु दस में तो दुनिया बस में, ठीक है। तो राहु इज़ अ वेरी कहूँगा नॉटी प्लेनेट है, ठीक है।
हम्म
वो उसको समझना बहुत बड़े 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 एस्ट्रोलॉजरों के बस की बात नहीं है, वो किस तरह से प्ले करता है। बेसिक जो राहु की बातें कही जाती है कि राहु एक भ्रम है, वो धुआं है, वो छाया है। राहु को इस तरह से समझिए कि आपको लग रहा है कि कोई चीज़ बहुत सही है, मैं बिल्कुल सही फैसले ले रहा हूँ, मैं बिल्कुल गलत नहीं कर रहा हूँ।
एक्चुअल में जब आप देखोगे उसका रिजल्ट, तो आपको रिजल्ट कुछ मिल ही नहीं रहा है। तो आप एक इल्यूजन में हो, एक भ्रम में हो, वो भ्रम राहु है। मज़े की बात यह है कि भ्रमित व्यक्ति को कभी लगता नहीं कि वो भ्रम में है, उसे यही लगता है कि मैं सही सोच रहा हूँ, ठीक है।
ओ बाप रे,
तो ये राहु का खेल है। इसीलिए राहु क्या, राहु जब भी लाइफ में आता है टाइम वेस्ट करवाता है आपका। जब भी राहु का दशा, महादशा या अंतरदशा चलेगा, इस टाइम पीरियड में इंसान बहुत बड़ी बड़ी बातें सोचेगा कि दो चार बिजनेस तो खड़े कर ही लूँगा, तीन चार गाड़ियाँ भी आ जाएंगी, उधर मेरी शादी तो हो ही रही है उसके साथ जो मेरी क्रश रही है बचपन से, मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, यहाँ वहाँ वहाँ, करता कुछ नहीं है। तो राहु क्या है, वो इल्यूजन का ऐसा पहाड़ दिमाग में बना देगा कि you live in your mind, आप अपने दिमाग के किले में रह रहे हो, वहाँ के राजा हो और वहाँ पे सब कुछ हो। बट ये राहु की दशा में होता है, हाँ, दशा टाइम पीरियड में राहु की ये होता है।
ये कौन से घर में होता है? दशा, ओके।
तो राहु को इस तरह से समझेंगे। और राहु, मैंने कहा कि राहु आपकी अटैचमेंट है। और राहु केतु के साथ एक बात और समझनी पड़ेगी कि ये दोनों अधूरे प्लेनेट हैं, एक हेड है एक बॉडी है। तो अधूरा प्लेनेट जिस हाउस में बैठेगा वहाँ के अधूरे रिजल्ट देगा। उस हाउस से आप कभी भी पूरी तरह से संतोष नहीं पा पाओगे। उस हाउस की चीज़ों को रिलेटेड आपको मन में कुछ ना कुछ खटास रह ही जाएगी कि यार ये होता तो ज़्यादा बेहतर रहता। जैसे राहु जब फर्स्ट में बैठता है, इंसान कभी अपने आप से सुखी नहीं हो पाता, क्योंकि फर्स्ट हाउस आप खुद हो, आपकी सेल्फ है। तो उसे लगता है कि मैं और बेहतर कर सकता था, मुझे और ज़्यादा अच्छा मिल सकता था, ठीक है, I deserve मोर, ठीक है, मुझे और मेहनत करनी चाहिए। तो कभी सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन नहीं आता कि I am doing good, बहुत अच्छा जा रहा है मेरा। ऐसे राहु जब सेकंड हाउस में बैठेगा तो पैसे का सेटिस्फैक्शन कभी नहीं देगा। अब पैसा बहुत ज़्यादा होगा तो भी आपको लगेगा कि यार पृथ्वी तो कब्जे में आ गई, चंद्रमा और आ जाता, ठीक है, तो मज़ा आ जाता, ठीक है।
एलॉन मस्क।
हाँ, ऐसा होता है राहु सेकेंड हाउस में। और पैसा नहीं है तो आप हो ही डिससेटिस्फाइड। इसी तरह से ये डिससेटिस्फैक्शन भी कैरी करता है। और अटैचमेंट, राहु जहाँ बैठेगा उस हाउस की चीज़ों से बड़ा अटैच कर देगा आपको। राहु फोर्थ हाउस में आप अपनी मदर से बड़े अटैच हो, आप अपने घर परिवार से, फैमिली इन्वायरमेंट से बड़े अटैच हो। राहु टेंथ हाउस आप वर्कोहॉलिक हो, आप अपने काम से बहुत अटैच हो, ठीक है। तो ये राहु वो अटैचमेंट भी है। और हमारे सारे दुख अटैचमेंट के ही तो हैं। आप अगर अपनी लाइफ देखोगे कि आपको किस चीज़ का पेन है, तो उस पेन में एक अटैचमेंट ही नज़र आएगी। और छोड़ना किसी ने सिखाया नहीं हमें कि किसी चीज़ को कब छोड़ें कब ना छोड़ें। तो जब छोड़ने की बात आती है, लेट गो की बात आती है, डिटैचमेंट की बात आती है, तो केतु रोल में आता है, ठीक है। तो ये अपोजिट है राहु का।
और ये हमेशा सात घर दूर रहते हैं।
हाँ, क्योंकि ये चंद्रमा की नॉर्थ नोड राहु है, चंद्रमा की साउथ नोड केतु है, तो वैसे ही अपोजिट है। तो चंद्रमा जैसे मूव करता है तो ये भी मूव करते रहते हैं, ठीक है। तो ये आपको हमेशा कुंडली में अपोजिट ही मिलेंगे। जैसा सोलर सिस्टम है वैसी कुंडली में प्लेसमेंट मिलेगी। जैसे हमेशा सन के आसपास आपको मरकुरी मिल जाएगा, वीनस मिल जाएगा सन के आसपास, एक हाउस आगे पीछे आपको मिल जाएंगे।
हम्म।
क्योंकि आप सोलर सिस्टम में भी देखो तो मरकुरी और वीनस सन के आसपास ही है। तो ये वही प्लेसमेंट है। तो राहु अपोजिट है तो कुंडली में भी अपोजिट ही मिलेंगे। यही काल शब्द दोष मनाते हैं, ठीक है। सब जब सबको जकड़ लेते हैं, सबको बांध लेते हैं। केतु की हम बात कर रहे थे, तो केतु इस बहुत प्यारा प्लेनेट है। इसको स्पेस पसंद है, इसको खालीपन पसंद है, इसको अलगाव पसंद है, स्पिरिचुअलिटी पसंद है, इंटेलेक्ट पसंद है, रिसर्च पसंद है केतु को।
और इसीलिए केतु जब और लड़ने छोड़ने की बात करता है, सेकेंड हाउस केतु की हमने बात करी थी, ठीक है, क्या रखा है, चलो जैसे इसलिए ज्योतिष में बोलते हैं केतु बारहवें घर में बैठे तो ये मोक्ष का है, ये लास्ट लाइफ है आपकी, पर इसे कोई वेरीफाई नहीं कर पाता ना, ठीक है, कि है कि नहीं, कोई ऊपर से आया नहीं अभी तक बताने।
कि इधर क्या रखा है, चलो।
जुपिटर के बारे में भी बोलते हैं ट्वेल्थ हाउस में कि ये लास्ट लाइफ है आपकी।
अच्छा।
ओके, हाँ
पर क्यों जुपिटर से क्या लेना देना है बारहवें का?
बोलते हैं ज्योतिष में ये बोला जाता है, माना जाता है ऐसा, पर वही चीज़ है कि ना जो ये चीज़ वेरीफाई नहीं हो सकती, ठीक है, कि आपकी लास्ट लाइफ थी कि नहीं थी, तो ये वेरीफाई नहीं हो पाती।
हाँ।
अब केतु जब बैठ जाए आपके टेंथ हाउस में, टेंथ हाउस आपका प्रोफेशन है, आपका काम, आपका काम करने का स्टाइल है। सो केतु का स्टाइल वहाँ आराम पसंद हो जाता है, छोड़ो यार आराम से करेंगे, ठीक है, काम में क्या रखा है, तो वो वो स्मार्ट वर्कर बन जाता है, फिर वो बहुत ज़्यादा मेहनत वाले काम नहीं करता, ठीक है। तो ये राहु के, अब ये क्या जो समुद्र मंथन की कहानी है, कथा है, उसमें जब राहु बैठा था अमृत पीने के लिए, ठीक है, विष्णु जी सबको अमृत बना रहे थे, तो किसने बताया था विष्णु जी को कि ये अमृत पीने जा बैठ गया है राहु? वो सूर्य और चंद्रमा थे। इन दो लोगों ने बताया था विष्णु जी को, मोहिनी अवतार को, कि ये तो राक्षस बैठ गया यहाँ पे, इसका गेम बजाओ। तो फिर मोहिनी ने उसका गेम बजाया था, ठीक है।
अच्छा।
स्वारभानु नाम था राक्षस का, फिर वो राहु केतु बन गया बाद में कटने के बाद।
हाँ जी।
तो तब से राहु केतु की सूर्य और चंद्रमा से दुश्मनी चलती है, ठीक है।
अच्छा।
हाँ, इसीलिए जब कुंडली में सूर्य के साथ राहु बैठ जाता है तो उसे बोलेंगे सूर्य ग्रहण दोष। कई लोग सूर्य चंडाल दोष भी इसी को बोल देते हैं, ठीक है।
हाँ।
और जब भी कुंडली में चंद्रमा के साथ केतु बैठेगा तो चंद्र ग्रहण या चंद्र चंडाल इसको बोल दिया जाता है, ठीक है। अब ये ये ग्रहण लगाता है इस पे। अब ये सूर्य, अगर जिसकी कुंडली में सूर्य और राहु एक साथ बैठ जाएगा, सूर्य से मिलने वाले इफेक्ट्स को ग्रहण लग जाएगा, जैसे फेम नहीं मिलेगा, जितनी रिस्पेक्ट चाहते हो वो नहीं मिलेगा, फादर से अनबन करा देगा आपकी, ठीक है। सूर्य आपकी नौकरी भी है तो नौकरी में भी प्रॉब्लम दे देता है, जॉब में भी इश्यूज दे देता है।
नौकरी और बिजनेस एक ही माने कि अलग अलग?
नहीं, नौकरी बिजनेस अलग अलग है, ठीक है।
ओके।
जैसे होता है ना हमारा कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, तो एक ऑर्गेनाइजेशन में भी ऐसे होता है, डायरेक्टर होता है आपका ब्राह्मण, ठीक है, उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल होता है वो आपके वैश्य हैं, फिर अकाउंटिंग संभाल नहीं, डायरेक्टर होता है आपका वो ब्राह्मण है, ठीक है, उसके बाद जो एग्जीक्यूशन करवा रहे हैं वो आपके क्षत्रिय हैं, जो अकाउंटिंग संभाल रहे हैं वो आपके वैश्य हैं, और सारे एम्प्लॉय आपके शूद्र हो जाते हैं, ठीक है।
हाँ, ऐसा ही कुछ।
तो इस तरह से डिफ्रेंशिएट होता है।
तो उनका बिजनेस में क्या होता है?
हम्म?
इनका बिजनेस में क्या होता है सूर्य चंडाल वालों का?
सूर्य और इसको समझिए बस, राहु के साथ अगर सूर्य बैठा है या सूर्य के साथ राहु बैठा है तो सूर्य से मिलने वाले जो सूर्य के अपने जो रिजल्ट हैं उनको प्रॉब्लम देगा, ठीक है। सूर्य के अपने रिजल्ट क्या है? सूर्य आपके मान मान सम्मान प्रतिष्ठा है, सूर्य आपका कॉन्फिडेंस है, ठीक है, सूर्य आपके चेहरे का तेज है, ठीक है। तो सूर्य आपके पिता हैं, फादर है वैदिक ज्योतिष में, लाल किताब में जुपिटर होता है फादर, ठीक है, ये डिफरेंस है वहाँ पर।
अच्छा।
अब इसमें चंद्र ग्रहण में आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात नजर आएगी। ये किसी भी हाउस में चंद्रमा राहु बैठा होगा आपको, मून इज योर इमोशंस, चंद्रमा आपके इमोशंस हैं। अब राहु उसके साथ बैठेगा, राहु का एक काम और है, वो एक्सपेंड कर देता है, छोटी सी चीज़ होती है इतनी बड़ी लगती है, ठीक है। तो जो इमोशंस कैसे हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। आप रोने धोने वाले, अपनी बातें सबको बताने कि मैं तो बहुत दुखी हूँ, ठीक है, मतलब आप जब दुखी होगे तो सबको पता होगा कि भाई ये आदमी आज दुखी, चंद्रमा राहु, ठीक है। चंद्रमा केतु, केतु क्या है? इनसाइड की बातें, अंदर की बातें, डीप बातें करता है। चंद्रमा केतु इमोशंस दिखाई नहीं देंगे।
इंट्रोवर्ट्स।
इनके बच्चों को नहीं पता होगा कि मम्मी कितना प्यार करती थी हमें, ठीक है, क्योंकि ये इमोशंस शेयर नहीं कर पाते, अपने शो नहीं कर पाते, ठीक है, नहीं दिखा पाते चंद्रमा केतु, ठीक है।
अच्छा, अपने बच्चों को भी नहीं दिखा पाते, क्या बात।
तो इस तरह से ये ग्रहण या चंडाल दोष बनते हैं। इसके बाद अब राहु जिसके साथ बैठ रहा है उसके साथ बदमाशी कर रहा है, ठीक है। राहु बैठ जाए आपके बुध के साथ, ठीक है, Mercury is your intelligence, but उसके साथ राहु बैठा है, राहु वो कनिंग है, वो चालाक है, तो ये क्या होगा, बहुत बुद्धिमान होंगे, लेकिन स्कूल में पटाखा कैसे छोड़े प्रिंसिपल के रूम के सामने, दिमाग यहाँ जाएगा, ठीक है।
ओके।
यानी सारा वो जो आतंकवादी वाला होता है ना दिमाग, ठीक है, कि वो आतंक फैलाना है, ठीक है, तो सारा इंटेलेक्ट जाएगा बदमाशी में, ठीक है। मंगल राहु, ये अंगारक दोष हो जाता है, एंगर बहुत ज़्यादा है, ठीक है, और क्रोधी बहुत ज़्यादा है मंगल राहु, ठीक है, और इनको स्किन रैशेस की और गाड़ी तेज चलाने की आदत होती है। मंगल एनर्जी है ना, राहु से एनर्जी को और एक्सपेंड कर देगा, ठीक है।
हाँ, दिल्ली में बहुत है क्या? <laughs>
<laughs> इस तरह से तो राहु एक्सपेंड करता है, केतु उसे छुपा लेता है, ठीक है।
एक नाम आ रहा है मुझे, ऋषभ पंत। उनका एक्सीडेंट तो बहुत फास्ट चलाने से ही हुआ था, तो हो सकता है ना उनका।
हाँ, हो सकता है, पर मैंने देखी नहीं ऋषभ पंत की कुंडली।
हम्म।
तो ये राहु केतु इंटरेस्टिंग प्लेनेट जिसके साथ और एक ये भी माना जाता है ज्योतिष में कि इनको कोई राशि मिली नहीं है, ये किसी के मालिक नहीं है, ठीक है। तो ये जैसे चंद्रमा है वो कर्क राशि का मालिक है, सूर्य सिंह राशि का मालिक है, तो ये राहु केतु पूरे पूरे मालिक किसी के नहीं है, को लॉर्ड्स हैं पर पूरे मालिक नहीं है, पर ये जहाँ बैठते हैं उस घर के मालिक बन जाते हैं।
अच्छा। अच्छा,
उपद्रवी लोग हैं ना, तो जहाँ बैठेंगे वहाँ कब्जा करेंगे, तो जिस हाउस में बैठते हैं उस हाउस के लॉर्ड बन जाते हैं कि हम हम ही यहाँ के मालिक हैं।
बहुत ही स्पेशल प्लैनेट्स है
बहुत स्पेशल प्लैनेट्स हैं, बहुत प्रेडिक्शंस पे काम चेंज कर देते हैं। और जैसे सैटर्न राहु की मैं बताऊं, ये यूजुअली करियर में बहुत एक्सपोनेंशियली ग्रो करते हैं, वेल्थ भी बहुत कमाते हैं। सैटर्न राहु, सैटर्न राहु, ठीक है, सैटर्न राहु अगर साथ में बैठा है तो ये एक्सपोनेंशियली बहुत ग्रो करते हैं और वैसे ही गिरते भी हैं, ठीक है, सैटर्न राहु अगर साथ में हो,
सैटर्न के राहु। ये थोड़ा सा न्यूमरोलॉजी में मुझे नाइन नंबर की याद आ रही है।
ठीक है। और सैटर्न केतु, ठीक है, ये बड़ा, बड़ा इंटरेस्टिंग कॉम्बिनेशन ये है। सैटर्न केतु सारी वेल्थ इत्तेफाक से मिलेगी, ठीक है। सारे जो काम आपके बड़े बड़े होंगे सैटर्न केतु में, वो कभी प्लान नहीं किए थे आपने, वो इत्तेफाक से हुआ आपके साथ। नो डाउट आप astrology में आओगे ही, आपका दिलचस्प होगा। सैटर्न केतु वाले देख रहे होंगे podcast, ठीक है।
हम्म।
सैटर्न केतु बहुत मदद करने वाला व्यक्ति है, ठीक है, और इसको कहा जाता है सैटर्न केतु अगर एक हाउस में साथ में बैठा है, you are chosen one to help others, आपको चूज़ किया गया है कि तो आप दुनिया की मदद कर सको, और आपका नौकरी या आपका बिजनेस आपको चूज़ करता है सैटर्न केतु में, ठीक है। इसीलिए इनके प्लान, ये जो प्लान बना रहे हैं वो हो ही नहीं रहा लाइफ में, ठीक है, वो चल रहा है तीसरी की, और आपको यूजुअली ये सक्सेसफुल मिल जाएंगे लाइफ में, कुछ अच्छा करते हुए दिख जाएंगे लेटर पार्ट ऑफ लाइफ में। और आप इनसे जाके पूछना भैया कैसे बनाया ये सब, पता नहीं यार कैसे हो गया, भगवान की कृपा थी, होती गई है गई चीज़ें हमारी तो, ये सैटर्न केतु है, ठीक है। ये जिस, वही मैं कहना, और जैसे शुक्र है, शुक्र क्या है? शुक्र प्रेम है, हाँ, प्रेम है, लग्जरी है, आपके बोलने का लहजा है, आपकी मैरिज है, ठीक है, आपका, आपका लस्ट भी वही है, लव भी वही है।
हम्म लग्जरी।
जब राहु बैठेगा शुक्र के साथ तो अफेयर कराएगा, ठीक है, लस्ट बढ़ेगा आपका, ठीक है।
अरे बाप रे।
अब ये वाले अफेयर पकड़ में आ जाएंगे, ठीक है, क्योंकि राहु एक्सपेंड करता है, ये छुपा नहीं पाओगे आप।
<laughs>
बट अगर स-, आपको किसी का वीनस केतु मिल जाए साथ में तो उसके अफेयर आप कभी पकड़ नहीं पाओगे, वो छुपा ले जाएगा अपने अफेयर्स को।
अच्छा।
इस तरह से होता है, ठीक है। तो वीनस,
अच्छा, मतलब जो वीनस अ, जो राहु के साथ करेगा उसका उल्टा केतु के साथ करेगा।
हम्म, एक चीज़ है एक्सपेंड करने की, एक चीज़ है कि अंदर जाने की, ठीक है।
वेरी इंटरेस्टिंग।
तो दोनों प्लेनेट जब साथ साथ बैठते हैं तो इस तरह के रिजल्ट मिलते हैं इंसानों को। तो इस तरह के मैं, आ,
फिर मंगल के साथ, क्योंकि मांगलिक और मंगल बहुत फेमस रहता है, तो मांग, मंगल का भी बता दीजिए।
मंगल का बताया तो अभी मैंने, अंगारक दोष जिसको बोला, ठीक है, कि गाड़ी तेज चलाने वाला जो बोला, ठीक है।
और केतु?
केतु के साथ जब ये होगा तो ये अपने अंदर गुस्से को दबाने वाला होगा, मन में भरने वाला होगा, ठीक है। और ये मंगल के साथ जब केतु बैठता है तो ये लोग अपने इमोशंस बहुत ज़्यादा प्रोसेस नहीं कर पाते, इसीलिए आप इनको देखोगे मंगल केतु को कि ये मूवी देख के रो दे रहे हैं, और ये उस इमोशन मूवी के लिए नहीं रो रहे हैं, ना जाने कब का भरा हुआ था इनके मन में, वो इनको फूट के निकल जा रहा है।
हम्म।
ये भजन सुनते सुनते रो दे रहे हैं, ठीक है। ये किसी भगवान की, किसी ईश्वर की छवि देखते देखते रो दे रहे हैं, तो ये मंगल केतु है, ठीक है।
तो स्पिरिचुअल आ गया।
नहीं, स्पिरिचुअल नहीं आ रहा, बेसिकली इमोशंस प्रोसेस नहीं किए, भरा हुआ है सब कुछ, तो कोई एक ऐसी ट्रिगर होता है, फट जाता है, आंसू के बहा-, बहाने निकल आता है।
ओके। ओके। और ये जो आप कह रहे हैं ये सारे एक घर में बैठते तब होता है, राइट?
हाँ, ये राहु केतु एक साथ।
तो अ, कुछ ऐसे भी होते हैं ना जो कुछ कुछ डिफरेंसेस ऑफ घर पे बैठते हैं, तब उनका जब साथ में आता है तब कुछ और फटाके फूटते हैं।
वो आप ट्रांजिट का पूछ रहे हो, ठीक है, वो ट्रा-, आपकी कुंडली अलग है, ट्रांजिट अलग है, वो फिर वो बहुत हाई फाई हो जाएगा, ठीक है।
हाँ जी। ठीक है, चलो तो पहले दूसरे क्वेश्चंस पे चलते हैं। अम, सबसे ज़्यादा लोगों को जो आजकल परेशान करती है मैरिज, लव मैरिज करनी चाहिए कि अरेंज मैरिज करनी चाहिए? आप बताइए।
प्रेम और विवाह में हमें फ़र्क समझना पड़ेगा। प्रेम किसी का मोहताज नहीं है कि आप मिलोगे कि नहीं मिलोगे, वो तो एक तरफा है, वो आप कर सकते हो।
हम्म।
प्रेम आध्यात्मिक है, विवाह सामाजिक है। प्रेम करने के लिए किसी की परमिशन, किसी की जात, किसी की पात, किसी की कास्ट, किसी का रंग, किसी का कलर नहीं देखना है, पर विवाह करने के लिए ये सब देखना है, सामाजिक भी सब कुछ, सारी गतिविधियां देखनी है।
हम्म। अच्छा।
इसीलिए विवाह दूसरों की मर्जी से करना चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी में वैसे इतनी टेंशन है, एक टेंशन आप और घर ले आ रहे हो, <laughs> उसका भी ब्लेम आप पे लगाया जाएगा। तो प्रेम और विवाह में फ़र्क समझ, ज़रूरी नहीं है जिससे प्रेम है उसी से विवाह हो जाए।
और ज़रूरी नहीं जिससे विवाह है उससे प्रेम हो जाए। तो प्रेम एक बहुत बड़ी चीज़ है, लव जो है ना वो बहुत बड़ी चीज़ है, उसको वो विवाह नहीं है। हर प्रेम का एंड गोल विवाह नहीं होता। श्री कृष्ण को देख लीजिए आप, ठीक है, प्रेम किसी से था, विवाह किसी से हुआ, ठीक है। तो ये लोगों को समझना चाहिए, लव मैरिज होगी कि अरेंज मैरिज होगी। सो आप सोचिए आपको किस प्रोसेस में जाना है, आपको आध्यात्मिक चीज़ में जाना है, उसका रस लेना है कि सामाजिक आपको प्रोसीजर में जाना है।
तो जो कोई अभी लव मैरिज कर रहा है तो वो फिर एस्ट्रोलॉजर से तो दूर भागेगा फिर, क्योंकि रिस्क है ना कि वो बोल देगा नहीं नहीं चलने वाला तुम्हारा।
हम्म, अगर किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर ने बोला है तो नहीं चलेगा फिर।
और फिर आपने तो पहले ही कह दिया था कि जो पहला इंटेंशन होता है एस्ट्रोलॉजर का वो मेन है, पर फिर दिल को मनाए कैसे?
हम्म, बहुत बड़ी बड़ी बात है ये कि दिल को मनाए कैसे, ठीक है। देर आर मैनी रेमेडीज़, ठीक है, जो कि आप कर सकते हो। बट अगर देखिए आपकी श-, मैंने बहुत लोगों से बातें करी हैं सात्विक जी, बहुत प्रेम है, बहुत प्रेम था, लव मैरिज करी, विद इन अ ईयर नफरत हो गई है, विद इन अ टू ईयर अब नहीं चल रहा है, ठीक है, ठीक है, दो महीने का, एक महीने, दस दिन का भी सुना है मैंने।
मैं तो दो महीने वाली भी सुनी है।
तो बहुत प्यार है आपको, प्यार आपको, अब मैंने कहा ना विवाह एक सामाजिक है, उसमें फिर पूरा घर आता है, इंडिया में तो एटलीस्ट आता ही आता है।
पर एक जो कॉमन प्रॉब्लम मैंने सुनी है इन लोग से, ये लोग कभी ऐसे नहीं कहेंगे कि नहीं हमारे बीच का प्यार ख़त्म हो गया है। ये कहते हैं कि मेरी सास ने बहुत अड़ंगा दे दिया, ये मुझे परेशान करती थी, पर मेरा पति तो मम्माज बॉय है।
हम्म, हम्म।
ऐसा टाइप का बहुत कॉमन कुछ ना कुछ थर्ड रीज़न देते हैं वो, अब एक दूसरे के बीच के रीज़न नहीं देते वो।
अब जो लड़का होता है ना, और वो किसी को नहीं छोड़ सकता, ना अपनी माँ को छोड़ सकता है, ना अपनी पत्नी को छोड़ सकता है, ठीक है। दोनों लेडीज़ उसकी लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ पे जो मेल है उसके हाथ में बहुत कुछ होता है शादी को लेकर। अगर उसने अपनी माँ के लिए दिखाया कि नहीं मैं तो मम्माज बॉय हूँ, तो आपकी बीवी तो आपके भरोसे आई है ना आपके घर, वो तो सब कुछ छोड़ के आपके भरोसे आई है, और आप भी तो अपनी फैमिली की साइड ले रहे हो, तो दिस इज़ रॉन्ग. बड़ी अच्छी कोई पुस्तक है, कोई श्लोक है, याद नहीं आ रहा, पर उसमें लिखा गया है कि अगर ऐसी सिचुएशन घर में उठ जाए कि आप घर के लड़के हो और आपको पत्नी का साथ लेना है या परिवार का साथ देना है, तो आपको हमेशा अपनी पत्नी का साथ देना चाहिए, क्योंकि वो सब कुछ छोड़ के सिर्फ आपके भरोसे इस घर में है, और आपके पास तो आपकी फैमिली ऑलरेडी है, आपका जो पहले था वो आज भी है। सो हम आपकी मम्मी के पास आपके पापा हैं, ठीक है, भाई के पास उनकी वाइफ होगी या आपकी सिस्टर होगी, उनकी अपनी फैमिली होगी, पर आपकी वाइफ के लिए तो आप ही हो ना, तो आपको हमेशा स्टैंड लेना चाहिए।
तो चाहे लव मैरिज हो या अरेंज मैरिज हो, इस पे ये ट्रू है।
हाँ, ऑफकोर्स ये ट्रू है, ठीक है,
और क्या हुआ अगर वो वाइफ थोड़ी सी विलन वाली है, <laughs> मतलब वैम्प टाइप है, होती है ना, क्योंकि मेरा मानना है कि घर लड़की घर ही, एक घर लड़की से ही बनता है और उससे ही टूटता है।
बिल्कुल आपकी बात भी सही है, ठीक है। हर जो फीमेल होती है वो घर की लक्ष्मी होती है, ठीक है, तो अगर वो उनका नेचर ऐसा है तो ऑफकोर्स वो मैरिज नहीं चलेगी। और एक चीज़ यहाँ पे मैं और कहूँगा, कि ज़रूरी नहीं है कि आप अपनी शादी को खींचो। इतनी छोटी सी ज़िंदगी मिली है और आपका पूरा अधिकार है कि आप खुश रह सको। अगर आपको लगता है कि किसी तरह से कोई चीज़ काम नहीं कर रही, आपने मना के भी देख लिया, आपने डांट कर भी देख लिया, कुछ भी नहीं हो रहा है, सो वो शायद इंसान आपके लिए नहीं बना है and you deserve to be happy. तो आपको वहाँ पे छोड़ना ही ज़रूरी होता है, खींचना ज़रूरी नहीं होता है।
चाहे कितनी रेमेडी कर लो।
रेमेडीज़ तो चलिए बात की बात है, पर एक व्यवहारिक रूप से अगर ये बात करें तो यहाँ पर ये भी लगे you deserve to be happy, खुश रहना तो आपका भी अधिकार है। ओके, हम कई बार समाज और सोसाइटी हमारे यहाँ पे डाइवोर्स को टैबू माना जाता है, ठीक है, पर कई बार बहुत ज़रूरी हो जाता है। लव मैरिजेस में मैं लड़कियों को लेकर एक बात ज़रूर कहूँगा, आपका सेक्रीफाइस ज़्यादा होता है।
हम्म।
आप अपने पूरे परिवार को छोड़कर आते हो किसी दूसरे परिवार में। कभी भी लव मैरिज ऐसे मत करना कि आपके फादर अब आपसे बात नहीं कर रहे, आपके भाई अब आपका चेहरा नहीं देख रहे हैं, क्योंकि जिस दिन वहाँ पे झगड़ा होगा ना ससुराल में, मुड़कर कहीं लौट नहीं पाओगे, और उस दिन इतना असहाय महसूस होगा ना कि वो दर्द बयां नहीं किया जा सकता। आपकी जब फैमिली, आपका जो ससुराल है, आपकी फैमिली, आपका जो मायका है ना, वो जब स्ट्रांग होता है तो आपके अंदर भी एक स्वाभिमान बना रहता है, एक सपोर्ट बना रहता है। तो कभी ऐसा मत करना कि मम्मी पापा भाई तुम लोग जाओ, मुझे तो बहुत प्यार हो गया है, मैं तो प्यार के पास जा रही हूँ, क्योंकि लड़ाई होगी, दुख तो आपको कभी ना कभी तो होगा, और सपोर्ट नहीं है, ओ my God, बहुत बुरा लगता है, फिर फिर आंसू रुकते नहीं हैं। एक केस था, एक फीमेल है, हिंदू थी, क्रिश्चियन से शादी करी तो फैमिली नहीं मानी,
लड़की की फैमिली नहीं
हम्म, लड़की की फैमिली नहीं मानी। और यहाँ पर भी बात है, जब आप इंटर रिलीजियस करते हो, इंटर कास्ट करते हो, आप तो मॉडर्न हो गए हो, आपको लगता है मैं तो बहुत मॉडर्न हो गया हूँ, ठीक है, ये कास्ट, ये रिलीजन, ये सब क्या होता है, पर आपके बाप को तो उसी समाज में रहना है ना, वहीं पे चार लोगों से मिलना है, रोज़ नज़रें मिलानी है ना, उसके लिए जीवन टफ हो जाता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
इसलिए यूजुअली फादर और मदर ये सब मना करते हैं कि भैया मत करो ऐसा, बिकॉज हमें तो इसी घर में ज़िंदगी बितानी है, आप तो चले जाओगे, है ना। अब एक फीमेल थी, उन्होंने हिंदू हिंदू थी, क्रिश्चियन से शादी करी, माँ बाप भाई सबसे लड़ाई कर ली, सबसे बात करना बंद कर गया, शादी लव मैरिज करी, एक साल के बाद पति बेल्ट ही बेल्ट मारता है, ठीक है, बेल्ट ही बेल्ट मारता है, अफेयर करता है, दारू पीता है, सब कर रहा है जो शादी जो लव लव से पहले नहीं करता था।
बाप रे।
मुझे कॉल करके बोल रही पंडित जी आप कोई रेमेडी बता दो, कुछ ठीक कर दो, जबकि ये डोमेस्टिक वायलेंस है, ये है वो, कितना कुछ वो कर सकती थी अगर उनको थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाए। ये दुख देता है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि कभी अपना अपने परिवार को मत छोड़ना, ठीक है, वो बचपन से लेकर जवानी तक आपको रखा है, पाला है, उनको छोड़ना नहीं बनता।
बाप रे, ये थोड़ा झंझोड़ दिया चीज़, बट ये बहुत कॉमन हो जाती है आजकल चीज़ों में। और ये तो मैंने अरेंज मैरिजेस में भी देखी है जहाँ पे सहमति से शादी हुई है, पर हाँ जैसे आपने कहा वो वापस आ पाई, लड़की आ जाती है घर पे।
हम्म, और देखिए मैं एक लॉयर से बात कर रहा था, ठीक है, वो मैंने उनसे पूछा कि सबसे ज़्यादा डाइवोर्स किस वजह से हो रहे हैं, तो उन्होंने एक शब्द बोला, ईगो की वजह से।
हम्म।
लड़का और लड़की का ईगो, कि मुझे इसको रुलाना है या मुझे इसको तड़पाना है, ये ईगो। एक लड़की है, पति ने उसको तमाचा मार दिया, उसने पति को तमाचा मार दिया, दोनों की लड़ाई हो गई, पत्नी चली गई अपने मायके। अब उसने अपने भाई को बताया, अपने पापा को बताया, अरे मेरी बेटी को ऐसा किया। उसके भाई आके उसके हस्बैंड को मार के चले गए, पीट के चले गए।
हम्म हम्म हम्म।
अब पति को थोड़े दिन बाद रियलाइज़ होता है कि अरे यार है तो आफ्टर ऑल वाइफ, लड़ाई झगड़ा हो गया। वो जाता है उसे मनाने के लिए, वो मानना भी चाहती है, पर अब भाई पापा सबका ईगो सामने आ गया है कि हम नहीं मानेंगे, ठीक है। वो डाइवोर्स फाइल कर देते हैं, डाइवोर्स हो जाता है। दो साल के बाद पति शादी कर लेता है, अपनी अलग लाइफ जीने लग जाता है। अब ये वाइफ, ये लड़की इसी घर में है, सारे भाई अपनी बीवियों के साथ व्यस्त हैं, माता पिता एक टाइम के बाद चले गए। अब इनकी उम्र हो गई है पैंतालीस साल, ठीक है, भाभियों के ताने सुन रही हैं, सिर्फ ईगो का खेल था।
पर ये कुछ अ, ग्रह से लेना देना है क्या? क्योंकि बहुत बार ऐसा कहते हैं कि शादी के बाद आपके कुछ ग्रह एक्टिवेट हो जाते हैं या कुछ घर एक्टिवेट हो जाते हैं आपके चार्ट के, तो इसमें कुछ ऐसे हो जाते हैं क्या कि ईगो बढ़ जाता है, ऐसा कुछ होता है क्या?
ऑफ कोर्स मैंने कहा ना ये सारे रिएक्शंस हैं, ठीक है।
हम्म।
अब यहाँ पर कोई अपना ईगो डाउन कर ले, देखिए रिश्ते चलाने हैं, या तो ईगो जीतेगा या तो रिश्ता जीतेगा, ठीक है, कोई एक चीज़ जीतेगी ना। आपको डिसाइड करना है आपको किसे जिताना है। कई बार आप लड़ाइयाँ हार करना, रिश्ते जीत जाते हैं, ठीक है। तो आपको इस तरह से सोचना, जी हाँ प्लैनेट्स असर करते हैं, दिमाग ख़राब करते हैं, बुद्धि कहते हैं, कहते हैं ना तेरी राहु की दशा चल रही है, तेरा दिमाग ख़राब हो गया है, ठीक है।
हम्म।
तो वही होते हैं कि ऐसा दिमाग होता है, उस समय ये लग रहा होता है कि whatever I am doing it is right, but उसका इवेंचुअल जो रिजल्ट आता है वो पेन दे के चला जाता है। इसलिए राहु के टाइम पीरियड में कहा जाता है कि भैया कोई फैसला मत लो, कोई डिसीजन मत लो तुम, ठीक है। और अगर कोई बड़ा डिसीजन लेना ही है तो दो चार लोगों से सहमति से पूछ के लो, ताकि आप गलत होगे तो उनका तो राहु नहीं चल रहा, वो आपको ठीक कर देंगे। ये ऐसा होता है।
पर शादी जो अपनी एक रीति है, रिवाज है, एक लीगल स्ट्रक्चर में तो ये सिर्फ एक यूनियन है क्योंकि एक सपोर्ट देता है, उससे सिविल राइट्स होते हैं। तो ये शादी अपनी ऐसी क्या रीति है या रिवाज है जिससे ये सारे कुछ ना कुछ ग्रह एक्टिवेट हो जाते हैं? शादी में ऐसी पावर क्या है?
कंपेनियनशिप है और ज्योतिष में से सेवेंथ हाउस में स्पेशली रखा गया है, ठीक है। कोई भी जो पूरी ह्यूमन जनरेशन है बिना मैरिज के नहीं हो, हो पा रही, ना पन पेगी, तो ये बहुत बड़ा इवेंट है लाइफ का, ठीक है। इसलिए इसको सेवेंथ हाउस में एसोसिएशन के हाउस में रखा गया है, ठीक है। इसी में बिजनेस पार्टनरशिप भी रखी गई है। तो शादी इसलिए ज़रूरी है because seventh house में है। और दूसरा विदाउट मैरिज एक तो आपका बुढ़ापे में आप बड़े अकेले हो जाते हो, ठीक है, मोस्टली लोग।
हाँ जी।
दूसरा चीज़ कि विदाउट मैरिज आप प्रोजनी नहीं कर पाओगे तो ये समाज इतना कैसे बढ़ेगा, ठीक है।
हम्म।
अब कोई कमेंट कर देगा वो तो मैं तो बिना शादी के भी कर सकता हूँ, नहीं कर सकते भाई, थोड़ा सा रियलिस्टिक हो जाओ।
अ, तो आते हैं जॉब्स पे। न- अ, जो एक होती है लोगों के लाइफ में प्रॉब्लम शादी, दूसरी होती है जॉब।
हम्म।
अब गवर्नमेंट जॉब करनी चाहिए, प्राइवेट जॉब करनी चाहिए, ये किसके ग्रह में ऐसे लिखा होता है?
गवर्नमेंट, गवर्नमेंट जॉब वालों के साथ बड़ी परेशानी है।
सरकार नौकरी नहीं दे रही, बाप पैसे नहीं दे रहा, दुनिया इज्जत नहीं दे रही है, महबूबा रिप्लाई नहीं दे रही है। तो बेचारे हर जगह से परेशान हैं। अंधा भविष्य है, लंगड़ा वर्तमान है। सरकारी नौकरी में 21 साल की उम्र में चले गए, 32 साल तक लगे हैं, ये गलत है। क्योंकि सिर्फ जवानी नहीं जाती, सिर्फ वक्त नहीं जाता, आपका कॉन्फिडेंस चला जाता, आपकी उमंग, आपकी हंसी, आपके सपने, सब कुछ चला जाता है उस टाइम पीरियड में। और ये रोग इंडिया में बहुत ज़्यादा है, ख़ास तौर पे आप जो नॉर्दर्न बेल्ट देख रहे हो यहाँ पे ये बहुत बड़ा रोग है। मैं इतने टैलेंटेड लोगों को, अपने दोस्तों को जानता हूँ, ठीक है, जो किसी भी फील्ड में होते तो मचा रहे होते आज, बट क्योंकि उनको या तो उनकी फैमिली ने या उनको किसी चीज़ का भूत सवार हो गया कि करेंगे तो सरकारी नौकरी ही करेंगे, ठीक है
तो आप ही कह देते तेरा ये चल रहा है ये कर, <laughs>
भाई, तो कह रहे हैं भूत सवार हो गया है। जब राहु सवार होता है ना, कोई उपाय नहीं कर पाता इंसान।
तो सुनते भी नहीं आए।
शनि खराब है, राहु खराब है, आप हज़ार एस्ट्रोलॉजर आके, भगवान आके आपको उपाय बता दें, आप नहीं कर पाते हो। ये सच है। आपके जितने व्यूवर्स होंगे इनको भी बहुत लोगों ने बहुत उपाय बताए होंगे, पूछो ज़रा कितना कंटिन्यू किया। हर कोई उपाय नहीं कर पाता, और जो उपाय कर रहा है उसी की स्थिति ठीक होती है, और जब स्थिति ठीक होनी होती है तब आप उपाय करने लग जाते हो।
हाँ, ये भी एक चीज़ है। ये कितना वो मुर्गी अंडा वाला चीज़ है ये।
हम्म।
<laughs>
रेमेडीज़ तो बहुत लोग बता देंगे आपको, पर आप कर पाओगे क्या? ठीक है, जैसे आप ही बता रहे थे आप रेमेडी कर रहे हो एक, उसमें कष्ट है, उसमें समय जा रहा है, पर आप कर रहे हो तो आपको उसका रिजल्ट भी मिल रहा है।
इजी तो नहीं है।
बाकी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं पूछने वाला सवाल है उनसे। तो उपाय उपाय उपाय, एक तो इंसान को हर चीज़ का उपाय चाहिए, हर चीज़ की रेमेडी नहीं होती। कुछ लड़ाइयाँ लड़नी पड़ती हैं, कुछ दुख झेलने पड़ते हैं, मृत्यु लोक पे आए हो, हर चीज़ का उपाय बता दो, हर चीज़ का नहीं होता उपाय, हर चीज़ का। कुछ तो दुख, एक तो दुख सहना छोड़ दिया इंसान ने, उसे क्विक फिक्स चाहिए, तुरंत ठीक हो जाए सब कुछ मेरा। नहीं यार, कुछ लड़ाइयाँ लड़ो, आज दुख हो रहा है, कल इसी से स्ट्रांग बनोगे और आगे जाकर आपको ये काम करेगा। शनि की साढ़े साती यही तो सिखा के जाती है आपको। शनि की साढ़े साती आपको बड़ा एटीट्यूड है, बड़ा घमंड है, तो शनि आते हैं साढ़े सात साल के लिए, कहते हैं कि आओ बेटा बताते हैं तुम्हें। आपको ऐसा उठा उठा के पटकते हैं कि आप एकदम बिछ जाते हो सड़क पे, कुछ नहीं बचता आपको। जब बुरा होता है सैटर्न, आपको हर बुरे समय के लिए प्रिपेयर करके चला जाता है वो शनि साढ़े साती का टाइम पीरियड। इसीलिए शनि साढ़े साती टाइम पीरियड के बाद जो व्यक्ति निकलता है वो आपको विनम्र मिलेगा, हम्बल मिलेगा, उसके अंदर कभी अहंकार नहीं आ सकता, क्योंकि उसने वो सारे रंग और वो सारा समय देख लिया है अपने लिए जो नहीं चाहता कि दोबारा कभी आए, तो वो और विनम्र हो जाता है। तो ये टीचिंग है ये कि दुख आएंगे, दुख झेलना पड़ेगा।
पर जिसका आप कह रहे हैं कि उनके उपाय भी नहीं चलते, तो वो बेचारे करेंगे क्या?
उपाय चलते नहीं, नहीं कह रहा हूँ मैं, कह रहा हूँ आप उपाय कर नहीं पाओगे। अगर आपकी लाइफ में शनि के टाइम पीरियड में आपको दुख लिखा है, आप यूजुअली देखना, अगर आप परेशान हो, आप ज्योतिष के पास जाओगे, ज्योतिष आपको उपाय बताएगा, आप नहीं कर रहे हो तो इसका मतलब आपको टाइम पीरियड ठीक होना ही नहीं था।
ओके।
पता क्या होता है, लोग सोचने लग जाते हैं कि अरे यार क्या होगा ये पत्थर पहन के इतना, ठीक है कल कर लेंगे, आज तो मेरा मूड नहीं है, ये मंत्रा चैंटिंग मंत्रा चैंटिंग मैं कल कर लूँगा। मैं एक छोटा सा उपाय बताता हूँ कि सब कुछ छोड़ो यार, आप सूर्य को जल चढ़ाओ सुबह। अरे यार पंडित जी मैं तो बारह बजे उठता हूँ, बारह बजे चढ़ा दूँ क्या? ठीक है, सोच रहे हो मेरी सहूलियत के हिसाब से अब रेमेडी चेंज हो जाए। <laughs> लोग ये चाहते हैं, वो सुबह छः बजे उठने का कष्ट भी नहीं लेना चाहते। लेकिन अगर मैं कहता हूँ बीस बीस दिन चढ़ा के देखो सूर्य को जल सुबह छः से आठ बजे के बीच में, चेहरे पे वो रंग आएगा आपके, वो तेज आएगा, वो कॉन्फिडेंस लाइफ में बनेगा कि अब मैं कुछ कर सकता हूँ, और यही एनर्जी आपको कुछ अच्छा करवा भी देगी।
वो भी नहाकर करना है, तो तैयार वैयार होना है।
<laughs> नहा के करना है, ठीक। हाँ ये भी सवाल आता है कि पंडित जी ये जो आप मंत्र बता रहे हो नहा के करना है बिना नहाए करना है, ठीक है।
सो मतलब तुम नींद से उठे, लोटा रेडी है।
<laughs> सो ये सारी चीज़ें हैं। वही मैं कह रहा हूँ, हर बार एस्ट्रोलॉजरों की, हम तो कह देते हैं एस्ट्रोलॉजरों की कमी है, वो ठीक से नहीं बता पाए, पर जो उनसे सवाल पूछ रहे हैं क्या वो सही है, ये भी पूछना चाहिए।
मेरे ख्याल से वो सवाल क्या पूछते हैं, वो रेमेडी को ही जो मॉडिफाई करने में लग जाते हैं जो <laughs>
हम्म वही मैं कह रहा हूँ, आप कभी भी किसी ज्योतिष से मिले, द फर्स्ट इंटेंस उसने जो बोला है ना, आप उस पर ज़्यादा ट्रस्ट करना। बाद में वो आपको कंसोल करने लग जाते हैं कि आप दुखी हो, चलो ठीक है ये कर लेना वो कर लेना, ठीक है।
आप आपने मेरे साथ भी ऐसा ही कुछ किया क्या?
<laughs> कैमरे के बाद बताऊंगा, <laughs> ऑफ द कैमरा.
अम, तो नेक्स्ट आ जाते हैं, अम, जिनके बाप दादा जनरेशन से बाल का लॉस है, तो मेरे ख्याल से कोई ग्रह का तो बाल से भी लेना देना होगा। तो बाल अभी जिसके डीएनए में तो लिखा है कि भाई झड़ने वाले हैं तुम्हारे बाल, तो वो कैसे बनाए रखे जिनके सर पे अभी भी थोड़े बाल बचे हैं?
<laughs> बड़ा बढ़िया क्वेश्चन है और आप गलत आदमी से पूछ रहे हो, मेरे खुद के बाल बड़े झड़ रहे हैं, ठीक है। बट ज्योतिष के हिसाब से जो बालों का कनेक्शन है वो राहु से है और सूर्य से है, ठीक है। राहु बाल सफ़ेद करवा देता है, और अगर आपका टेंथ हाउस में राहु है, बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो आप बड़ा अच्छा ग्रो करोगे, उसे डाई मत कराओ, ये लाल किताब बोलती है, ठीक है।
अच्छा।
और सूर्य जब आपका बहुत मजबूत होता है, पावरफुल होता है, तो भी बाल झड़ जाते हैं, ठीक है, क्योंकि वो हीट है।
अच्छा।
तो आप यूजुअली देखोगे जिनका एम शेप में बाल झड़ रहा है उनका सूर्य यूजुअली आपको बलवान मिल जाएगा, ठीक है। और सूर्य जब बहुत मेलेफिक हो गया, बहुत परेशान, माइल्ड है तो ठीक है, माइल्ड में कोई प्रॉब्लम नहीं देता, पर बहुत मेलेफिक हो गया है तो भी बालों की प्रॉब्लम दे देता है। इसमें आप सूर्य गायत्री मंत्र चैंट कर सकते हो, आदित्य हृदय स्तोत्रम चैंट कर सकते हो, ठीक है। आप तांबे का कड़ा पहन सकते हो, तो आपको इसमें सूर्य की राहत मिलेगी। बाकी आपके जेनेटिक्स हैं तो जेनेटिक्स तो अपना असर दिखाएंगे ही, है ना, तो आप विग लगा लो, देखिए।
तो जेनेटिक्स कहीं ना कहीं तो <laughs> जेनेटिक्स कहीं ना कहीं वही, जैसे हमने पहला क्वेश्चन शुरू किया था कि astrology तो पिछले जन्म का मैप है, हम हमारे कर्मों के से कोई ना कोई ग्रह के स्थानों में एक जो भी बोलते हैं टाइम में पैदा होते हैं, और फिर हमारे ये माँ बाप हुए जिनके जेनेटिक्स ये और वो हमें मिले।
तो कहीं ना कहीं तो ग्रह खेल रहे, तो कुछ तो उपाय होगा। अभी आपने मुझे मालूम है फर्स्ट इंटेंशन बता दिया है कि देखो भाई झड़ने तो वाले हैं।
हम्म अब मेरी सेकंड इंटेंशन यही है कि टकले हो जाओ। टकले आजकल बहुत फेमस हो रहे हैं, ठीक है। आप हॉलीवुड एक्टर्स को देख लो, ड्वेन जॉनसन को देखो, ठीक है, बढ़िया बढ़िया टकला बनाओ, ठीक है।
जेफ बेजोस।
जेफ बेजोस को देखो, बिलियनियर हैं ये लोग, ठीक है, ऐसे आप भी बन जाओगे।
वैसे
इम्ब्रेस द टकला, आज के हमारे podcast का ये हैशटैग है।
अ, तो अ, बहुत लोग कहते हैं ये कोई कोई उपाय देते हैं योगा बंद कर दो, कोई कहता है स्विम, ये रनिंग अच्छा नहीं है तो रनिंग में तो फिर स्पोर्ट्स भी बंद करा देते हैं, क्रिकेट बंद कर,
हम्म हम्म स्पोर्ट्स भी, जिम भी सब बंद करा देंगे। वो जब आपका मंगल खराब होता है, मंगल पाप ग्रहों से दूषित हो जाता है या मंगल का कोई ऐसा टाइम पीरियड चल रहा होता है, तो यूजुअली आपको फिजिकल एक्टिविटी में चोट लग सकती है। आप स्विमिंग करने गए फिर निकले ही नहीं बाहर, वहीं डूब गए, <laughs> ठीक है, ये भी हो सकता है।
बाप रे।
योगा करने गए, जिम करने गए, आपके पैरों में चोट लग गई, ठीक है, ये भी हो सकता है। इसलिए उस टाइम पीरियड के लिए मना कर दिया जाता है कि आप ये मत करो, ठीक है।
और अ, कोई लोग बोलते हैं कि स्विमिंग करना अच्छा होता है, पर अभी जैसे आप बोलते हैं तो ये कौन से ऐसे ग्रह हैं जब जो इधर होते हैं तो स्विमिंग खराब, बट इधर अच्छे होते हैं तो?
मंगल अगर आपका मेलेफिक है, मेलेफिक है मतलब वो तीन छः में बैठा है, ठीक है, तो आपको फिजिकल एक्टिविटी में या गाड़ी चलाने से चोट वगैरह लग सकती है, ठीक है, ऐसा हो सकता है। But if you are a मांगलिक, आप मांगलिक पर्सन हो और कोई भी मंगल के एनिमी प्लेनेट नहीं आया, जैसे मंगल का एनिमी मरकुरी होता है, ठीक है, वो नहीं बैठा है उसके साथ, तो आप फिजिकल एक्टिविटी करो तो आप ज़्यादा काम रहते हो।
हम्म।
या आपका नौ मूलांक है, नौ भाग्यांक है, तो फिजिकल एक्टिविटी, स्विमिंग, योगा, ये सब आपको काम डाउन करती हैं, आपको फ्रस्ट्रेशन कम होती है।
अच्छा। और अ, शु, शुक्र से कुछ लेना देना होता है स्विमिंग का?
हाँ, शुक्र से लेना देना होता है, शुक्र से बेसिकली नहाने का लेना देना है, ठीक है।
अच्छा।
तो जैसे कहते हैं आप नहा रहे हो तो दूध डाल के नहाओ, दही डाल के नहाओ, तो ये शुक्र है, ठीक है,
हाँ, एक अ, कोई podcast पे फेमस हुआ है कि गुप्तांग को दही से साफ करे।
ठीक है। ये लाल, वो उन्होंने लाल किताब का ही रेमेडी बताया है। वीनस की लाल किताब रेमेडी होती है।
हम्म।
आप अपने गुप्तांगों में दही लगाओ, दूध लगाओ, ठीक है, तो वीनस स्ट्रांग होता है उससे।
जो शनि पे ये नॉनवेज और वेज का खाना, दारू पीना, ये सब अ, कौन खराब होता है बोलते हैं, तो ये कितना सही है?
नॉनवेज और अल्कोहल कंज्यूम करना ज्योतिष से ज़्यादा geography से रिलेटेड है। आप किस कंट्री की geography में जन्म लेते हैं उससे डिपेंड करता है। आप बताइए, जब ह्यूमन रेस पहले आई थी तो क्या गोभी वोभी उगती थी? ठीक है, वो शिकार करते थे, सबका शनि खराब हो गया क्या?
हम्म।
रशिया, कनाडा, यहाँ पे इतनी ठंड होती है कि यहाँ पे इनको वोडका या जो ब्रांडी होती है पीनी पड़ती है, ठीक है। सबका शनि खराब है पूरे रशिया का, पूरे कनाडा का। कई सारी ऐसी कंट्री हैं जहाँ पर वेजिटेशन नहीं हो पाता, तो वो मेनली हाईली फोकस्ड हैं कि उन्हें नॉनवेज खाना पड़ता है। तो क्या इनका सबका शनि राहु खराब हो रहा है? सोचने वाली बात। इंडिया की जो geography है, यहाँ पे मौसम ऐसा है कि आप नहीं खाओगे तो चलेगा, यहाँ पर आप शराब पी रहे हो तो अपने नशे के लिए पी रहे हो, अपने मज़े के लिए पी रहे हो, इसलिए यहाँ मना किया जाता है कि आप मत पियो, यहाँ पर आपको ज़रूरत नहीं है। बट यूएस की आप अगर इकोनॉमी देखोगे या यूएस की कंडीशन देखोगे तो वहाँ इतना वर्क प्रेशर है, इतना वर्कलोड है कि लोगों को एक एक विस्की का पैग लगाना पड़ता है रात में रिलैक्स होने के लिए। तो आपका डिपेंड करता है कि कैसी इकोनॉमी geography है और तो आपकी ये सारी हैबिट्स बन जाती हैं, ठीक है।
तो अब हम भारत में हैं, तो भारत के लिए क्या?
भारत में ज़रूरी नहीं है, ठीक है। जैसे इस्लाम में बिल्कुल अल्कोहल प्रोहिबिटेड है।
अच्छा।
सऊदी अरेबिया में इस्लाम का जन्म हुआ था, इतनी हीट होती है, इतनी गर्मी है वहाँ पे, और वहाँ पर आप स्प्रिट पी रहे हो, आप अल्कोहल कंज्यूम कर रहे हो और गर्म कर देगा आपको।
और गर्म कर देगा।
तो इसलिए इस्लाम में बिल्कुल प्रोहिबिटेड कर दिया गया इसे, ठीक है।
पर ऐसे तो हमारे कोई कोई शास्त्रों में, या अगर हम जब कोई त्यौहार होता है या भगवान से रिलेटेड होता है तो हम तो मदिरा नहीं पीते हैं, तो वो भी उससे रिलेटेड है, geography से?
मदिरा नहीं, जैसे वो आप अगर उसकी बात कर रहे हो कि ट्यूसडे और सैटरडे को मैं नहीं पी रहा हूँ, ठीक है।
नहीं नहीं, वो नहीं, मैं तो जनरली पूछ रहा हूँ।
<laughs>
वो ट्यूसडे वाला तो मैं भी मानता नहीं हूँ, इतना सेंस नहीं बनता है। पर इंडिया के geography में भी आप देखोगे तो भगवानों से रिलेटेड दूरी रखते हैं मदिरा को, दारू को।
जैसे भैरव जी से रिलेटेड दारू को रखा जाता है कि शराब चढ़ाते हैं।
हाँ।
अब वहाँ पे शराब चढ़ाने का इम्प्लीकेशन था कि आप अपनी बुराइयाँ चढ़ा रहे हो, ठीक है, अपना कुछ जो शराब चढ़ा दो फिर दोबारा पियो नहीं, ठीक है।
अच्छा।
पर वहाँ पे अब मैं देख रहा हूँ कि उज्जैन में जो भैरव जी का मंदिर है, लाइन से ठेके बने हैं बाहर, लोग एक बीपी की बोतल लेके जा रहे हैं, एक ढक्कन चढ़ा रहे हैं, बाकी बोतल प्रसाद के रूप में अपने घर ले जा रहे हैं, ठीक है।
बाप रे। पर जैसे आपने कहा कि शराब को बुरा मानते हैं, पर अब क्रिश्चियनिटी में देखेंगे तो वो अपने क्रिसमस ईव पे वाइन पीते हैं, अ, उसको तो वाइन को वो लोग ब्लड मानते हैं, अ, जो जीसस के स्टोरीज में दिखते हैं।
हम्म।
तो उधर तो शायद पॉजिटिव मानते होंगे, तो इंडिया में नेगेटिव क्यों मानते हैं? हिंदुइज्म में कुछ है उसका ऐसा?
आ, अगर मैं आपको सही बताऊँ ना तो सारे धर्मों ने कहीं ना कहीं अल्कोहल को मना किया है, ठीक है, क्योंकि शराब पीना बड़ी अच्छी बात है।
अच्छा।
अल्कोहल पीकर आपकी चिंताएं गायब हो जाती हैं, आप कुछ, आपको कोई दुख नहीं रहता, कोई दर्द नहीं रहता, तो आपको किसी धर्म गुरु की, किसी ज्योतिष की जरूरत ही नहीं पड़ती, कोई टेंशन ही नहीं है, चिल है लाइफ में इंसान। तो अब ये धर्म नहीं चाहता कि भैया आप इतने चिल हो जाओ,
ओके।
ठीक है, क्योंकि जब आप इतने चिल हो जाओगे तो आप कभी परमात्मा की तरफ बढ़ोगे ही नहीं, ठीक है। आप इतने प्रसन्न हो जाओगे, आपको कोई चिंता ही नहीं है, तो आप कभी बढ़ोगे नहीं। तो सारे धर्मों ने मना किया है कि अल्कोहल मत पियो, ठीक है, मत पियो, नहीं तो आप थोड़े से इनलाइटन हो जाओगे, ठीक है।
और वही नॉनवेज वाला चीज़ फिर कहाँ जाता?
नॉनवेज वाला तो मैंने आपको बताया ना कि बहुत ज़्यादा हर चीज़ बुरी होती है, ठीक है। आप अल्कोहल बहुत ज़्यादा कर रहे हो या नॉनवेज बहुत ज़्यादा कर रहे हो तो आपको हेल्थ इश्यूज होने ही होने हैं, ठीक है। तो बस वही चीज़ है, बाकी इसको इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए, ठीक है।
तो शनि से कोई लेना देना नहीं है।
इफ़ नहीं, नहीं लेना देना है, लेकिन इफ़ अगर आपकी रिचुअल प्रैक्टिसेस ऐसी हैं, जैसे मान लो आप रुद्राक्ष धारण करते हो, रुद्राक्ष पहनते हो, आप शिव जी, हनुमान जी, विष्णु जी, इनकी पूजा आराधना करते हो, तो आपको अपने डाइटी के अनुसार उनके रिचुअल्स भी मानने चाहिए, ठीक है।
आप कभी घर में मंदिर के सामने, जिन घरों में नॉनवेज खाया जाता है, मंदिर के सामने आप नहीं खाते।
हम्म।
क्यों नहीं खाते?
मैं तो नॉनवेज नहीं खाता इसलिए।
लॉजिक क्या है इसके पीछे? श्रद्धा।
श्रद्धा, राइट।
आपकी अपने भगवान के प्रति, अपने कन्हैया के प्रति श्रद्धा है कि आप वो देख रहे हैं, आप उनके सामने नहीं खाएंगे। पर वो सिर्फ क्या मंदिर से ही देख रहे हैं आपको?
हाँ, हमारे में तो अंश है उनका।
वो हर जगह से देख रहे हैं, ठीक है। रुद्राक्ष पहनना क्या है? रुद्राक्ष शिव जी का एक रूप माना गया है, तो रुद्राक्ष तो आपने पहना हुआ है तब भी आप नॉनवेज खा रहे हो, तो ये श्रद्धा का विषय है यार, ये अच्छा नहीं लगता।
तो जिसने रुद्राक्ष,
जैसे तुलसी को आप कभी नाली के पास नहीं रखोगे, उसको एक स्पेशल जगह, क्यों?
हाँ,
श्रद्धा का विषय है, ठीक है, हमारी आस्था है उसमें। तो कई सारी चीज़ें आस्था है, विश्वास है, फेथ है।
तो ये भी तो कहते हैं जब तुलसी झड़ जाती है तो मतलब कोई नेगेटिव एनर्जी का प्र, प्रभाव है, ऐसा सही है?
माना जाता है कि जैसे अगर आपके घर में एक्वेरियम रखा है, फिश रखते हो आप, मछलियाँ रखते हो, और कोई फिश अचानक से मर जाती है, तो कहते हैं कि ये अपनी आपके घर की बुरी बला लेके चली गई।
हम्म।
ये सेम चीज़ डॉग्स के साथ होती है कि आपके घर का जो डॉग है, आ, एक तो सेकंड हाउस सैटर्न वाले डॉग पालते हैं, पेट रखते हैं, ठीक है, और जो डॉग है आपका वो उसकी डेथ हो जाती है तो वो भी बहुत बड़ी बलाएं लेके चला जाता है आपके घर की। ऐसे तुलसी के साथ भी होता है, क्योंकि हम इंडियंस तुलसी को as a family member treat करते हैं, ठीक है, हम उनकी पूजा करते हैं, उनको उनको जैसे चुनरी बांध के रखते हैं, ठीक है, हर चीज़ का ध्यान, तो वो फैमिली मेम्बर होती है।
विष्णु जी की।
तो जब आपके फैमिली पे कोई आपदा आती है तो तुलसी उसको अपने ऊपर ले लेती है। इसलिए हर घर में तुलसी होनी चाहिए, तुलसी लगानी चाहिए आपको हर घर में। कई बार ज़रूरी नहीं है कि तुलसी कोई विपदा लेके, आपदा लेकर ही आपकी सूख गई हो। कई बार लोग इतने बड़े पॉट में लगा देते हैं तुलसी। अब बाय डिफ़ॉल्ट तुलसी की जो जड़ होती है उसे स्पेस बहुत चाहिए, ठीक है, उसे फैलना है क्योंकि तो अगर आपका पॉट छोटा है तो भी तुलसी सूख जाएगी।
अच्छा,
तुलसी एक प्लांट ऐसा है जिसको बहुत पानी नहीं चाहिए होता है, लोटा भर भर के चढ़ा रहे हो तो भी तुलसी सूख जाती है। तो पॉट बड़ा रखिए, थोड़ा कम पानी चढ़ाइए, तुलसी बनी रहेगी। और तुलसी अगर सूख जाती है आपकी तो उसकी लकड़ियों से आप दिया, उसको रुई लपेटिए और अपने मंदिर में दिया जलाइए, ठीक है, आप ये भी रेमेडी कर सकते हैं।
इसलिए हम देखते हैं कि घर के बाहर आंगन में इतने लंबे से एक पॉट पे आ, वो रहता है, और हम थोड़ा सा सुबह सुबह जब जल चढ़ाते तो परिक्रमा करके।
हम्म। अब तो नहीं होता है, पुराने टाइम टाइप के घरों में होता था, तब इतना बड़ा आंगन अलाउड भी था, लोगों के पास बनता भी था, वो ब्रह्म स्थान होता था।
हाँ। अच्छा।
घर का सेंटर आपका ब्रह्म स्थान है, ठीक है।
और जो ऊपर से खुला होता था।
हाँ, आंगन आंगन का मतलब क्या, ऊपर से खुला है, लाइट आ रही है और बिल्कुल सेंटर में आप देखोगे तुलसी का पौधा लगा होता था, वो ब्रह्म स्थान पे तुलसी का पौधा लगाया जाता था।
हम्म।
अब तो लोग फ्लैट सिस्टम हो गया, जगह ही नहीं है इतनी। आप तो मुंबई में रहते हो, आपको पता ही होगा, ठीक है, कहाँ आंगन कहाँ ब्रह्म स्थान लोग ढूंढेंगे।
और आपने पेट्स की बात की, मुझे एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ आई कि बहुत सारे बार लोगों को कहा जाता है कि आपके लिए कुत्ता सही नहीं है, जबकि आपको कुत्ता बहुत पसंद होगा।
हम्म।
तो ये कौन से ग्रह वाले कुत्ते रख सकते?
राहु सेवेंथ हाउस में अगर आपको है तो आपको पेट पालने से आपका स्पाउस बीमार हो जाता है, ठीक है।
अच्छा,
तो राहु सेवेंथ हाउस के लिए स्पेसिफिकली मना किया जाता है, आप डॉग मत पालो, ठीक है।
बस एक ही, और बाकी जनरल लोग कर सकते हैं।
हाँ, डॉग्स तो जनरल पाल सकते हैं, नहीं पाल पा रहे तो स्ट्रीट डॉग्स हैं इंडिया में तो ब्लेसिंग है, ठीक है, आप उनको प्यार करिए, ठीक है। और इसी बात के लिए अपने अपने पेट का नाम कमेंट करिएगा आप। <laughs>
<laughs> क्योंकि वो जनरली कहते हैं ना कुत्ते थोड़े से वायलेंट वाले नेचर बोलते हैं, तो घर पे रखना नहीं चाहिए।
कहाँ वायलेंट, इतने प्यारे प्राणी हैं बेचारे, वो इंसान से इंसान से ज़्यादा लॉयल है वो, ठीक है।
मैं तो यही मानता हूँ।
डॉग तो मतलब मैं कहूँगा कि इतनी प्यारी स्पीस है, मतलब वो जिस दिन घर में आता है ना तो जो मम्मी डांट रही होती है ना कि अरे तू क्यों ले आया इसको, हम तुझे पालें कि इसे पालें, उन्हीं मम्मी की गोद में फिर वो खाना भी खा रहा होता है, खेल भी रहा होता है। तो वो इतनी प्यारी स्पीस स्पीसीज है।
तो ऐसे कहाँ क्यों जाता है, मतलब अपने कुछ धर्म में ऐसा लिखा है?
बस मैंने कहा ना राहु सेवेंथ हाउस में लोगों को सावधान रहना चाहिए, ठीक है। बाकी आप आराम से डॉग रखिए, कैट रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
सो, पंडित जी, ये आपके बाजू में पीछे दिख रही है बैकग्राउंड में फॉर्चून रिपोर्ट, अपने जैन भाई की लग रही है, पर मैंने अपनी कराई और आ, मुझे तीन दिन में आ गई फटाफट से, और उसमें इतना डिटेल सिक्सटी सेवन पेजेस का कुछ आया है, एक से एक चीज़ डिटेल, कलर क्या, नंबर क्या, कौन से टाइप में नंबर क्या, बहुत बढ़िया थी और बहुत एक्यूरेसी लगी। इसका क्या है, ये राज क्या है?
जैसे पहले हम लोग न्यूमरोलॉजी रिपोर्ट बनाते थे तो दूसरे सॉफ्टवेयर यूज़ किया करते थे, ठीक है, तो उसमें उनका डेटा रहता था। लेकिन न्यूमरोलॉजी जब मैं खुद पढ़ रहा हूँ, इतने लोगों को पढ़ा रहा हूँ, तो क्यों ना मेरा एनालिसिस किसी रिपोर्ट में जाए, तो लोग मेरे वीडियो से भी रिलेट करते हैं। तो ये आइडिया के साथ फॉर्च्यून रिपोर्ट का जन्म हुआ था। तो हम आपकी डेट ऑफ बर्थ और आपके नाम, आपके नाम के हर एक अल्फ़ाबेट का मतलब, आपकी फ्यूचर प्रिडिक्शन, आपकी रेमेडीज़, मूलांक भाग्यांक कॉम्बिनेशन, और सबसे बेहतर इसमें जो है वो है करियर का, कौन सी जॉब में जाना है, किस बिजनेस में जाना है, ये सारी चीज़ें मैंने और मेरे स्टूडेंट ने दो साल लग के बनाई है और ये सब हमने फॉर्च्यून रिपोर्ट में डाला है। तो ये वन ऑफ इट्स काइंड है, वो एस्ट्रो पंडित के अलावा कहीं और आपको मिल भी नहीं सकती, क्योंकि ये सारा डेटा रिपोजिटरी हमारा है। सो, लोग इसको बहुत प्यार कर रहे हैं और ये अभी बहुत रिसेंट में लॉन्च हुई है, बहुत पॉपुलर हो रही है। तो आपके किसी व्यूअर को अगर चाहिए हो अपनी फॉर्च्यून रिपोर्ट तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और सिर्फ इतनी बात नहीं है, इसके साथ मेरा न्यूमरोलॉजी कोर्स फ्री, सीख लो न्यूमरोलॉजी फ्री में, इसके साथ astrology कोर्स फ्री, सीख लो फ्री में एस्ट्रोलॉजी।
हाँ जी,
तो ये दो कोर्सेज भी हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देते हैं और जितने की आप रिपोर्ट लोगे उतने का कूपन भी आपका, जिससे कि आप अपने लिए रेमेडीज़ भी परचेज कर सको। तो ये फॉर्च्यून रिपोर्ट के साथ हमने ऑफर भी अच्छा रखा है, तो जिसका भी मन हो डिस्क्रिप्शन में लिंक है।
हाँ, क्योंकि सॉफ्ट कॉपी कुछ ट्रिपल नाइन की लगी तो मैंने देखा मेरे को कंटिन्यूस मैसेज आ रहे हैं कि ये आपको फ्री मिला, ये फ्री मिला।
हम्म।
भाई ये तो कहीं लिखा ही नहीं था उसमें, और इतनी सारी चीज़ फ्री आ गई। मैं बोला पंडित जी कर क्या रहे हैं, ये <laughs> फ्री में तो ज़्यादा दे रहे हैं, जितने का तो फॉर्चून रिपोर्ट नहीं बन रहा है।
भाई हमारे जो कोर्सेज उनकी वैल्यू ज़्यादा है, पर मैं चाहता हूँ कि हर कोई सीखे और समझे इस चीज़ को, ठीक है। इसलिए हमने दोनों कोर्सेज, बेसिक कोर्सेज फ्री रख रखे हैं इसके लिए। आप आइए, सीखिए भी और अपनी रिपोर्ट से अपने लाइफ के पाथ को जानिए भी। और मैं कह सकता हूँ अगर आप इसको डिटेल में पढ़ोगे तो आपको रिलेट होगी ये बुक। आपको सॉफ्ट कॉपी भी अवेलेबल है, तो कुछ दिनों में हार्ड कॉपी भी अवेलेबल हो जाएगी। बाकी डिस्क्रिप्शन में आप लिंक दे दीजिएगा, डेट ऑफ बर्थ आपको फिल करनी है, आपकी रिपोर्ट आपके पास आ जाएगी।
बिल्कुल। चलिए फिर उसी के साथ मेरे तो सवाल ख़त्म होते हैं यहाँ पे, और आपके साथ बात करने में बहुत मज़ा आई है। आई होप आपको भी इतनी मज़ा आई हो मेरे साथ। अ, उसी के साथ अ, कुछ भी आपके क्वेश्चंस हो प्लीज़ पूछिए, क्योंकि हो सकता है कि हम आगे जाके फिर से जल्दी मिले अरुण जी से और हम आपके भी सवाल लें। और बस उसी के साथ धन्य
इस podcast में आपके साथ मुझे बड़ी अच्छी बात ये लगी ना कि आप, आप बड़े वेल रिसर्च्ड हो। आप वो सवाल लेकर आए हो जो पहले कभी podcast में पूछे नहीं गए। इतनी मेहनत कोई एक podcast के लिए नहीं करता। तो आपको आज नहीं तो कल इसका रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। ये मेरी ब्लेसिंग्स आपके साथ है। राधे राधे।
राधे राधे, जय Shri Ram, thank you so much.